Good morning to all of students. Chapter 12 electricity और उसका पार्ट नंबर 12। छोटा सा वीडियो होगा, ध्यान से सभी को समझना है, इम्पोर्टेंट है। प्लस टू क्लास के अंदर भी ये काम आएगा आपका। तो चलिए देखते हैं हमारे जो आज के टॉपिक का नाम है that is resistors in series. हमें टोटल रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है किसी सर्किट के अंदर, तो उस रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए, टोटल रेजिस्टेंस फाइंड आउट करने के लिए ये डेरिवेशन आपका बहुत हेल्पफुल है। बड़ा आसान सा टॉपिक है, सिंपली आप फिगर को देखते ही उसका नेट रेजिस्टेंस, टोटल रेजिस्टेंस या फिर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कहें, वो फाइंड आउट कर सकते हैं। सीरीज़ के लिए जो मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, ये आपको ध्यान रखना कि सीरीज़ में करंट सेम रहता है रेजिस्टर्स के थ्रू, जबकि हर रेजिस्टर के अक्रॉस जो वोल्टेज रहेगी वो क्या रहेगी, डिफरेंट रहेगी। ये दोनों पॉइंट्स आपको सीरीज़ के लिए याद रखने हैं कि सीरीज़ में करंट सेम, वोल्टेज डिफरेंट होगी। तो यहाँ पे हमारे पास में एक फिगर है जिसमें आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि तीन रेजिस्टर्स R one, are to और ये आर थ्री, ये तीनों रेजिस्टर्स सीरीज में कनेक्ट किए गए हैं और ये टोटल वोल्टेज इन तीनों के अक्रॉस अप्लाई की गई है, जो कि तीनों ये रेजिस्टर्स सीरीज में हैं। अब इस वोल्टेज को अप्लाई करने की वजह से करंट फ्लो होगा। अब देखिए तीनों सीरीज में है तो हमारे डेफिनेशन में हम दो बार तीन बार पहले ही पढ़ चुके हैं कि हर एक रजिस्टर के थ्रू जो करंट फ्लो करेगा सेम करंट फ्लो करेगा, यानी कि इसमें भी आई, इसमें भी आई और इसमें भी आई ही करंट फ्लो करेगा। क्लियर। लेकिन डेफिनेशन साथ के साथ क्या कहती है, अगर करंट सेम होगा तो वहां पे वोल्टेज क्या होगी, डिफरेंट होगी। तो ये आप प्रैक्टिकली चेक कर सकते हैं। जैसे रजिस्टर के आर वन रजिस्टर के एक्स पॉइंट और पी पॉइंट के बीच में एक वोल्ट मीटर लगा दीजिए आप। जो ये सेकंड रजिस्टर है are to जिसकी कुछ अलग वैल्यू है, वहाँ पे एक वोल्ट मीटर लगा दीजिए।
वो जो रीडिंग शो करेगा उसको V2 नाम दे देंगे हम। वैल्यू अलग है तो यहाँ पे जो रीडिंग शो की जाएगी वोल्टमीटर के द्वारा वो भी अलग होगी। सिमिलरली V3 कुछ अलग रीडिंग शो करेगा जब R3 की वैल्यू इन दोनों से कुछ अलग होगी। ठीक है, तो हमें इतना समझ में आ गया कि इन तीनों के through current I same flow करेगा, लेकिन तीनों के अक्रॉस वोल्टेज डिफरेंट होगी। अब हम क्या चाहते हैं, इन तीनों की जगह पे एक रजिस्टर लगाना चाहते हैं, यानी कि अब तीन रजिस्टर हमें सर्किट में लगाने हैं और मान लीजिए आपको ऐसे हज़ार सर्किट तैयार करने हैं, तो जहाँ पे आपको तीन रजिस्टर लगाने हैं वहाँ पे आप एक सिंगल वैल्यूड रजिस्टर लगा सकते हैं। अगर आप इन तीनों की वैल्यू कैलकुलेट कर लें कि इन तीनों की जगह पे एक वैल्यू का रजिस्टर हम लगाएँ, क्लियर, इन तीनों की जगह पे अगर आप एक सिंगल वैल्यूड रजिस्टर लगाना चाहते हैं तो वो किस वैल्यू का होना चाहिए, उसी के लिए ये डेरिवेशन है। या आप उल्टा भी कर सकते हैं, मान लीजिए आपको एक पर्टिकुलर वैल्यू चाहिए लेकिन वो वैल्यू नहीं है तो आप तीन लगा सकते हैं। ठीक है, आप तीन की जगह पे एक भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास में वो एक अवेलेबल नहीं है, आपको नेट से कोई सर्किट मिला मान लो जी, ठीक है, तो आप एक की जगह पे तीन भी लगा सकते हैं अगर वो अलग-अलग वैल्यूज के रजिस्टर अवेलेबल हैं तो आप आपस में इंटरचेंज कर सकते हैं। बेसिक फंडा यहाँ पे यही है कि इन तीनों की जगह पे हमें एक वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि इन तीनों की जगह पे एक सिंगल वैल्यूड हम रजिस्टर लगा दें और उससे क्या होगा, हमारे टाइम की बचत हो जाएगी कि हमें सर्किट में तीन लगाने पड़ते थे, वहाँ पे एक ही लगाना पड़ेगा और हमारे सर्किट की जो कॉस्ट होगी वो भी कम हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे R one, R two, R three चाहे अलग-अलग वैल्यू के हों, जैसे मान लीजिए ये एक रुपये का मिल रहा है, ये एक रुपये का, ये एक रुपये का, तो टोटल तीन रुपये कॉस्ट हो गई। अगर इन तीनों की जगह पे अगर आप एक लगाएँगे तो वो भी एक रुपये का ही होगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कॉस्ट मिनिमाइज कर सकते हैं इन तीन की जगह पे एक लगा करके। चलिए देखते हैं कैसे क्या लगाना है। ओम्स लॉ आप याद रखिएगा। अब देखिए जो हमारे पास टोटल जो पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि वोल्टेज जो वी से हमने दिखाया था आपको ऊपर फिगर में, हम ये कह सकते हैं कि तीनों रजिस्टर के अक्रॉस वो वोल्टेज बट जाएगी। अब कितना कितना बटेगी वो डिपेंड करेगा उन रजिस्टर्स की वैल्यू पे।
आर वन के अक्रॉस इसलिए we one नाम दे दिया, are to के अक्रॉस we to नाम दे दिया और आर थ्री के अक्रॉस we three नाम दे दिया। तो जैसे आप ये कह सकते हैं कि एक गिलास पानी है आपके पास में, ये मान लीजिए आपके पास में एक गिलास पानी है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है और इस पानी को आपने अभी नाम दे दिया पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज भी नाम दे दिया। और अब आपको ये तीन अलग-अलग बर्तन है, अलग-अलग साइज है, क्लियर। उसके अंदर आपको ये पानी डालना है। ये मान लीजिए पहला बर्तन, ये दूसरा बर्तन, ये तीसरा बर्तन भरना मान लीजिए, क्लियर। तो क्या आप पाएंगे कि ये तीनों ऐसे बर्तन हमने ऐसे साइज के चूज किए हैं कि जितना पानी इस गिलास के अंदर था वो पूरा का पूरा पानी इन तीनों के अंदर आ गया है, बट गया है, क्लियर। तो आप कह सकते हैं कि पहले बर्तन के अंदर जो पानी भरा उसको पोटेंशियल डिफरेंस वी वन नाम दे दिया, दूसरे के अंदर वी टू, तीसरे के अंदर वी थ्री. तो कहने का मतलब मेरा ये हुआ कि जो पूरा पानी एक गिलास में था अब वो तीनों के अंदर आ गया है, तो तीनों को वापस अगर इस गिलास में खाली करना चाहेंगे तो वो गिलास पूरा पानी का, उतने ही पानी का पूरा भर जाएगा। तो सिंपल वर्ड में हम ये कह सकते हैं कि ये जो वोल्टेज थी ऊपर सर्किट में, जो टोटल वोल्टेज भी हमने कनेक्ट की है उस सर्किट के अक्रॉस, वो किसके बराबर हो जाएगी, जो इंडिविजुअल रजिस्टर है R one, R two, R three, इन तीनों के अक्रॉस जो अलग-अलग पोटेंशियल डिफरेंस है उनके सम के बराबर हो जाएगी, यानी कि वो जुड़ जाएगी। आप जोड़ सकते हैं कि टोटल वोल्टेज जो है वो डिवाइड हो जाएगी तीनों रजिस्टर के अंदर। तो हम कह सकते हैं कि तीनों रजिस्टर के अक्रॉस जो जो वोल्टेज थी उनको आप जोड़ दीजिए तो वो हमारी टोटल जो अप्लाइड वोल्टेज है उसके बराबर ही आ जाएगी। चलिए, इतना हमें समझ में आ गया है कि करंट तो पहले ही बताया गया है कि करंट तो सेम रहेगा। अब हम नेक्स्ट क्या करेंगे कि ये वोल्टेज, ये इक्वेशन तो पहले आ गई हमारे पास में। अब नेक्स्ट क्या करेंगे, जो ऊपर वाला सर्किट है उन तीनों की जगह पे हम एक सिंगल वैल्यूड रजिस्टर हम लगाएंगे। अभी उसकी वैल्यू हमें पा-, मालूम नहीं है कि कितनी वैल्यू है, वो फाइंड आउट करेंगे हम डेरिवेशन के थ्रू। चलिए ये अब देखिए आप लोग, हमने वो जो सर्किट था उसको ऐसे छोटा कर दिया है, उन तीनों की जगह पे एक रजिस्टर लगा दिया है। ये हमारी नेट वोल्टेज है और करंट तो अब भी इसके थ्रू आई ही फ्लो करेगा, ठीक है। सिर्फ हमने तीनों की जगह पे एक रजिस्टर लगा दिया है जिसको हमने आर एस नाम दे दिया है। आर एस का मतलब है कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इन सीरीज, यहाँ पे एस का मतलब सीरीज है और जब आने वाले डेरिवेशन में हम पी यूज करेंगे तो वो पैरेलल हो जाएगा कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इन पैरेलल। तो यहाँ पे आर एस क्या है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इन series. चलिए, तो अब इस पूरे सर्किट पे आप ओम्स लॉ अप्लाई कीजिए। ओम्स लॉ क्या है? V is equal to I R. तो इस पूरे सर्किट को देखिए तो यहाँ पे V, V के बराबर है, करंट I flow हो रहा है, I के बराबर ही है, और R की जगह पे आर एस हमने नाम दे दिया, तो ये आप चेंज यहाँ पे कर दीजिएगा, आर एस इक्वेशन नंबर 2 नाम दे दीजिएगा। क्लियर? जो काम अब आपने यहाँ पे किया है, यहाँ पे देखिए फिगर में लिखा हुआ है कि सेम आप जो है पहले वाली जो सबसे पहले आपको फिगर दिखाई दी थी उसके हर एक इंडिविजुअल रजिस्टर पे आप ये रूल अप्लाई कीजिए, ये ओम्स लॉ आप अप्लाई कीजिए, तो आपको ये तीन इक्वेशन अलग से और मिल जाएंगी। कि मैं आपको एक बार फिगर में दिखा देता हूँ कि जैसे आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं, मान लीजिए इस वाले पोर्शन पे आप अप्लाई करना चाहें तो ये we one क्या होगी, करंट हमें मालूम है इसके अंदर आई ही फ्लो करेगा, तो I इंटू आर वन, तो ये we one हो जाएगी I into are one. इसी प्रकार इस वाले रजिस्टर के लिए आप अप्लाई करें, V two is equal to I R two हो जाएगा, और ऐसे ही आप तीसरे रजिस्टर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, V three is equal to I R three. देखिए करंट की वैल्यू आप नोट कीजिएगा, सेम आ रही है। इस चीज़ को आप प्रैक्टिकली चेक कर सकते हैं, कभी पॉसिबल होगा तो मैं ज़रूर दिखाऊंगा। हाँ, तो देखिए ओम्स लॉ हमने सिंगल जो रजिस्टर अप्लाई किया है तीनों की जगह पे उस पर भी अप्लाई कर दिया है, और जो पहले जो फिगर थी हमारे पास में उसके भी हर एक वैल्यू के लिए अप्लाई कर दिया है। हाँ, अब आपको क्या करना है, सबसे इम्पोर्टेंट, जो आपके पास में ये जो वैल्यू आई है इक्वेशन 2 के अंदर और इक्वेशन 2 3 4 5, ये जो चार इक्वेशन टोटल आपके पास बन गई है। अब इन वैल्यूज़ को आप जो पहली इक्वेशन थी that is, मैंने नीचे फिर से लिख दी है ताकि आपको ऊपर ना देखना पड़े, ठीक है, ये हमारी पहली इक्वेशन थी, इस इक्वेशन में ये सब वैल्यूज़ आप पुट कर दीजिए। क्लियर? तो हमारे पास क्या देखने को मिलेगा आपको, ये देखिए, अब तीनों वैल्यूज़ को पुट किया आपने, V की जगह पे I R S put कर दिया इक्विवेलेंट सर्किट डायग्राम की हेल्प से, वी वन की जगह पे ये पुट कर दिया, we to की जगह पे ये पुट कर दिया, और we three की जगह पे आपने ये पुट कर दिया। क्लियर? अब आपको क्या देखने को मिल रहा है, ये वाली इक्वेशन की हेल्प से आप देखेंगे कि यहाँ पे भी आई है लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी सब टर्म्स के साथ आई मल्टीपल में है, तो आप आई को कॉमन ले लीजिए, take common, take I common and cut I from left hand side and right hand side. जैसे ही आप कॉमन लेंगे तो आप आई को आई से लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड से कट कर देंगे। तो अब हमारे पास में जो एक्सप्रेशन आ गई है रिड्यूस होकर के, that is R S is equal to R one plus R two plus R three. तो कहने का मतलब ये है सॉरी, अगर आपके पास में ऐसे तीन रजिस्टर सीरीज में लगे हों, चार लगे हों, पाँच लगे हों, तो सिंपली आप उनको जोड़ दीजिए और जो वैल्यू आएगी वो उनकी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकल करके आ जाएगा सीरीज के अंदर। क्लियर। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल मैं यहाँ पे देना चाहूँ आपको कि ये सीरीज में आपके पास में कुछ रजिस्टर्स कनेक्टेड हैं, तीन रजिस्टर, ये one ohm, two ohm, three ohm, ये वन ओम, ये टू ओम और ये थ्री ओम। अब आपसे पूछा जाए इन तीनों की जगह पे अगर मान लीजिए एक रजिस्टर लगाना है तो वो कितनी वैल्यू का होगा। आप सभी को दिखाई दे रही है बैक टू बैक कनेक्टेड हैं, ठीक है, बैक एंड फ्रंट एंड यानी कि सीरीज में कनेक्टेड हैं। तो सिंपली आप इक्वेशन सिक्स का यूज करके इनको जोड़ दीजिए कि one ohm plus two ohm plus three ohm, तो ये टोटल हो जाएगा तीन और दो पाँच और एक छः ओम। यानी कि इनकी जगह पे, इन तीनों की जगह पे अगर एक रजिस्टर आपको लगाना है तो उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, छः ओम होनी चाहिए इक्वेशन सिक्स का यूज करते हुए। इतना आपको डेरिवेशन समझना था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल सोल्व करने में काम आएगा आपके लिए। ये एक न्यूमेरिकल है, आप इसमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कहें या फिर नेट रेजिस्टेंस कहें या फिर टोटल रेजिस्टेंस कहें जो सीरीज में है, आप फाइंड आउट कीजिएगा, फिगर बनाइएगा इसकी और सॉल्यूशन भेजिएगा। और सभी को ये भी दिखाई दे रहा है कि अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू अलग है तो वोल्टेज भी उसके अक्रॉस अलग है, दिखाई दे रहा है आपको फिगर में। और ये जो टोटल वोल्टेज हमने ये भी प्रूव कर सकते हैं हम यहाँ पे कि इन तीनों के अक्रॉस टोटल वोल्टेज टेन वोल्ट है, तो जोड़ लीजिए कि ये टेन वोल्ट इन तीनों के अंदर डिवाइड हो रखी होगी, क्या ये टेन की इक्वल ही है? देखिए दो वोल्ट प्लस तीन वोल्ट प्लस पाँच वोल्ट, इसको जोड़ोगे तो ये टेन वोल्ट के बराबर ही आएगा। और ये भी आपका प्रूव हो चुका है कि टोटल वोल्टेज जो आप अप्लाई करेंगे वो सब रजिस्टर के अक्रॉस बट जाएगी, ठीक है। और जो बटी हुई वोल्टेज उसको फिर से जोड़ोगे तो वो टोटल वोल्टेज के बराबर ही आएगी। तो इसकी वैल्यू आप फाइंड आउट कीजिए और मेरे पास सॉल्यूशन भेजिए। किसी को कोई डाउट है तो ज़रूर पूछिएगा। आज के लिए इतना ही, कल हम रजिस्टर्स इन पैरेलल करेंगे। Thanks for watching the video.